नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव वर्मा इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद है आप सभी लोग स्वस्थ हैं, कुशल हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पर मैं चर्चा करने वाला हूं आपसे मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में। वस्तुतः कई विद्यार्थी अब बहुत वर्षों के पश्चात ऐसा क्रम देख रहे हैं कि संभावना है कि पूरी तरीके से यह एग्ज़ाम क्या है, निरंतर होंगे। तो ऐसी स्थिति में आप किस प्रकार से तैयारी करें, क्या है MPPSC, किस प्रकार से जो है MPPSC आपका विभिन्न प्रकार के एग्जाम को कंडक्ट करवाती है, क्या वहां पर जो है चीज़ें रहती हैं, किस तरीके से आप एलिजिबिलिटी अपना जो है क्राइटेरिया चेक कर सकते हैं, ये सारी बातों पर इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे। वस्तुतः बहुत आपका जो है समस्या सामने आई है, इसमें आप सबों ने देखा है कि किस तरीके से आरक्षण के कारण जो है क्या है भर्ती प्रक्रिया रुकी है, लेकिन निश्चित रूप से एक बीच बचाव या एक ऐसा मार्ग निकाला गया है जिससे आप सभी विद्यार्थी जो है क्या है अंतिम रूप से इसमें सेलेक्ट हो सकते हैं। तो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में हम लोग कुछ ना कुछ चर्चा करते हैं और आप जरूर से जरूर इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें चैनल को, ठीक है। तो इसमें हम लोग सबसे पहले देखें तो MPPSC क्या है। तो MPPSC के बारे में भी प्रश्न MPPSC के एग्जाम में आ सकता है। MPPSC एक संवैधानिक निकाय है। क्या है? संवैधानिक निकाय है, यानी उसका उल्लेख कहाँ किया गया है? संविधान में किया गया है। अगर हम देखें तो यह आपका संवैधानिक निकाय है और यह मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो लोक सेवा के अधिकारी रहेंगे, यानी राज्य को जिस भी प्रशासनिक क्रम में, जिस भी आपका विभाग में अगर किसी उच्च अधिकारी की आवश्यकता है तो उसमें सिलेक्शन करवाने का जो जिम्मा है, पूरा परीक्षा करके उसको नियुक्ति देने तक का जो जिम्मा है, वह मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का है। निश्चित रूप से यह बात आपको क्लियर है। अब यहाँ पर अगर हम आगे देखें तो भाई संविधान के भाग आपका जो है क्या है चौदह के अंतर्गत जो अनुच्छेद 315 से 323 तक के अंतर्गत ये कहा गया है कि प्रत्येक राज्य जो है अपना एक लोक सेवा आयोग जो है बनाएगा, या वह संघ लोक सेवा आयोग की मदद से जो है क्या है अपने यहाँ परीक्षाएं का आपका आयोजन करवाएगा। तो इस तरीके की आपका अनुच्छेद के आलोक में हम देखेंगे कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन किया गया और यह गठन करने का जो प्रारूप प्रावधान सामने आया वह मध्य प्रदेश राज्य के गठन यानी 1 नवंबर 1956 के आपका दौरान आया, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसके आयोग के गठन के लिए जो है 1 नवंबर 1956 में जो राज्य पुनर्गठन अधिनियम था जिसके अंतर्गत मध्य प्रदेश का आपका निर्माण हुआ, उसमें धारा 118 के अंतर्गत जो है क्या है भाई इसका गठन किया गया और 27 अक्टूबर 1956 को जो है क्या है इसको अस्तित्व में लाया गया, ठीक है। और इसका मुख्यालय निश्चित रूप से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा नगर जो है क्या है भाई इंदौर है, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो इसके पहले अध्यक्ष जो कि प्रीलिम्स के एग्जाम में या अन्य कुछ आपका परीक्षाओं में पूछे गए हैं कि डीबी रेगे जो है क्या है भाई इसके पहले आपका अध्यक्ष थे, ठीक है।
अब इसके बाद हम थोड़ी सा आगे आपका जो है बढ़ते हैं कि भाई ऐसा तो नहीं है कि केवल मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग सिविल सर्विसेज की तैयारी करवाता है, यानी कि डिप्टी कलेक्टर, डीएसपी या नायब तहसीलदार या वाणिज्य कर निरीक्षक, ऐसे आपका विभाग जो मुख्य प्रशासनिक विभाग है इसकी ही केवल परीक्षा कराता है क्या? तो इसका उत्तर है नहीं। इसके अलावा पशुपालन विभाग हो या आपका छोटे-छोटे आपका जैसे आपका पोस्ट के बारे में हम देखें तो बहुत छोटे शब्दों में यहाँ कैलेंडर हो सकता हो, आपको ना दिख रहा हो, पुराना कैलेंडर है, कभी भी MPPSC से फॉलो नहीं कर पाता है, बड़ी सारी समस्याओं से ग्रसित आयोग है, ये बात हंड्रेड परसेंट सही है, लेकिन वह कौन से एग्जाम करवाता है इसको भी हम देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर यह आपका 2022 के लिए आया था, एक कैलेंडर है, पुराना है, लेकिन यहाँ पे परीक्षाएं दंत शल्य चिकित्सक यानी कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो आपका क्या है डेंटिस्ट भी होगा उसका एग्जाम भी यहाँ से होगा, ऐसे ही अन्य चिकित्सालयों के लिए भी होगा। इसके अतिरिक्त अगर हम देखें तो इसमें जो सामाजिक न्याय का क्षेत्र है, राज्य अभियांत्रिकी यानी इंजीनियरिंग सेवा परीक्षा भी क्या है आपका यही आयोग करा रहा है, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम देखें तो वैज्ञानिक अधिकारी या आपका जो है क्या है आयुर्वेद, होम्योपैथी, यूनानी, जितने भी तरह के चिकित्सा अधिकारी होते हैं उन सभी को एग्जाम का आयोजन कौन करवाता है भाई? यह है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग। लेकिन जब हम बात करते हैं यहाँ पर कि भाई मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की पहचान क्या है, वह किस परीक्षा के लिए जाना जाता है, तो उसका उत्तर निश्चित रूप से राज्य सिविल सेवा परीक्षा है। जैसे कि केंद्र में या भारत के लिए जो है सबसे बड़ी सिविल सेवा परीक्षा का आयोजन UPSC union public service commission के द्वारा कराया जाता है, वैसे ही यहाँ पर भी आपका जो है क्या है MPPSC के द्वारा यह कार्य होता है, जिसके अंतर्गत लगभग आपका 26 सेवाओं के अंतर्गत अधिकारी क्या है नियुक्त किए जाते हैं, ठीक है। तो यह एक सामान्य परिचय, कैसे क्या एग्जाम होगा, कैसे क्या क्या चीजें आपका मध्य प्रदेश लोक सेवा करवा सकता है, ये सारी बातें अब स्पष्ट है। तो MPPSC क्या है अब यह स्पष्ट है। अब इसके आगे हम अगर बढ़ें तो यहाँ पर आपका जो है मुख्य रूप से हम जब चर्चा करेंगे तो वह राज्य सेवा के बारे में करेंगे कि आपका जो भी बच्चे अभी ग्रेजुएशन करके सामने आ रहे हैं, फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर में है या थर्ड ईयर में है, तो वह यह समझ लें कि उन्हें आपका जब हम MPPSC की तैयारी करते हैं तो और परीक्षा देनी है तो वह क्या सोच के आए कि हम एलिजिबल हैं कि नहीं है। जैसे कई लोगों के मन में ये प्रश्न आता है, कई आपका पुराने जो आपका क्या है भाई तैयारी कर चुके लोग, आपका जिन्हें कुछ लोग क्या है बाबा कह देते हैं, वह क्या कह देते हैं कि भाई ग्रेजुएशन में 60% होगा तभी एग्जाम देने को मिलेगा। ये ऐसी भ्रांति कई विद्यार्थी मेरे पास लेकर आए।
ऐसा कुछ नहीं है। कई आईएएस अधिकारी, कलेक्टर अधिकारी ने अपनी मार्कशीट भी जो है क्या है शेयर करी है कि इसमें हमारे मार्क्स सिर्फ पासिंग वाले थे, दसवीं में, बारहवीं में, ग्रेजुएशन में, उससे कोई भी लेना देना नहीं है। इंटरव्यू में हो सकता है आपसे यह इंटरव्यूअर क्वेश्चन कर लें कि भाई इतने कम मार्क्स से क्या करते थे, तो बता दो कि सर उस समय हम नहीं पढ़ते थे, अब मैंने मेहनत करी है इसलिए मेरा सौभाग्य है और मेहनत के कारण मैं आपके सामने बैठा हूँ, ठीक है। तो वो वहाँ पर आपने क्या करा, ये आपका अलग विषय है। अंतिम सिलेक्शन लेने तक आपका क्या है, आपकी मेहनत आपके सामने काम आई, ठीक है। यहाँ पर हम जल्दी से देखें तो योग्यता या अर्हता क्या है, तो बोले सिंपल सा पहला पॉइंट तो यह है कि आप जो है क्या है ग्रेजुएट हो, राज्य सेवा परीक्षा, यानी कि हम दो पदों को ध्यान में रख के सभी आपका जो विद्यार्थी हैं तैयारी करते हैं। पहला है कि भाई मुझे एसडीएम बना दो, दूसरा क्या है भाई मुझे डीएसपी बना दो, ठीक है। तो यही दो पदों को हम आपका मेन आपका जो है ध्येय रखते हैं। तो ये दो तरह के पद हैं, एक प्रशासन का है, एक पुलिस का है। यहाँ पर प्रशासन का काम सभी तरीके के आपका जो है क्या है पदों को संभालना है, वहीं पुलिस का काम कानून व्यवस्था को बनाना है। वहां पे आपका युवा, वहां पे चुस्त दुरुस्त व्यक्ति चाहिए, तो वहां शारीरिक योग्यताएं भी होंगी, आयु भी जरा कम होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका लेकिन शिक्षा का स्तर सिर्फ एक है कि स्नातक या ग्रेजुएशन आप कर लो, ठीक है। अब कितने नंबरों से करते हो वो आपकी उस तीन साल की मेहनत पर निर्भर करता है। लेकिन यह दोस्तों ध्यान रखना, यह बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि जो ग्रेजुएशन में आपने मेहनत करी है वह कभी बेकार नहीं जाती है। इसलिए कोई ये सोचे कि नहीं सर ने बोल दिया था कि ग्रेजुएशन में नंबर नहीं भी आए तो भी सेलेक्ट हो जाते हैं, तो ऐसे बिरले लोग ही मिलते हैं। तो यहाँ पर यह बात आप बहुत अच्छे से ध्यान में रखेंगे कि ग्रेजुएशन में भी मेहनत करें, इलेवन ट्वेल्थ में भी मेहनत करें, वहाँ का जो ज्ञान है एनसीईआरटी के रूप में आगे काम आता है, ठीक है। तो स्नातक चाहिए हमें। दूसरा अगर हम पॉइंट देखें तो दूसरा पॉइंट है भाई आपकी आयु कितनी होनी चाहिए, तो यह आयु न्यूनतम जो है वह इक्कीस वर्ष, ठीक है। पहले डीएसपी पद के लिए इस आयु में थोड़ी सा कमी की गई थी, वह 20 साल 19 साल तक भी आप जो है क्या है उस पोस्ट के लिए भर सकते थे। लेकिन अब सभी पदों के लिए न्यूनतम आयु कितनी हो गई है, 21 वर्ष, और अधिकतम आयु जो सामान्य वर्ग के व्यक्ति हैं उनके लिए जो की गई है वह आपका जो है क्या है अधिकतम 40 वर्ष है सामान्य प्रशासनिक विभाग के लिए। लेकिन जेलर, डीएसपी आदि जो आपका वर्दी वाले पद हैं, वर्दीधारी पद है जिसमें एक अलग रौब है, उस पद के लिए क्या है भाई वह आयु अभी 40 से जो है थोड़ी सा कम, यानी कि भाई क्या है 33 ईयर है, ठीक है। तो 33 ईयर तक जो है क्या है आप डीएसपी पद के लिए एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। अब कई बार समस्या आती है सर हम अपनी एज का काउंट कैसे करें, क्योंकि यहाँ पर कई लोगों को लगता है कि हम अभी तो अभी बर्थडे तो हमने मनाया था, हम तो हो गए 21 के, लेकिन आपका आयोग क्या कहेगा कि अपनी आयु को जो है क्या है भाई सीधा सीधा जो है 1 जनवरी के अनुसार जो है आप यहाँ पर कैलकुलेट करें, यानी कि अगर आप जो है क्या है भाई यहाँ पर 1 जनवरी 2022 को जो आपकी एज कैलकुलेट हो रही है, अपनी डेट ऑफ बर्थ को इसके नीचे लिखें और जैसे मैथ में घटाते हैं वैसे घटा दें, जो आपकी आयु है वही आपका वास्तविकता है, ठीक है। तो यहाँ पर वह जो एज निकलेगी, यानी कितने वर्ष, कितने महीने, कितने दिन, वह अगर एज 21 क्रॉस है तो आप एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। और वहीं अगर क्या है भाई 40 क्रॉस है तो आप एलिजिबल नहीं है, ठीक है। और निश्चित रूप से यहाँ पर अगर हम देखें तो भाई यह सामान्य प्रशासन 40 और ये 33, और यहाँ पर छूट भी है भाई, एस सी एस टी हैं, ओ बी सी हैं या महिला संवर्ग हैं, या उन्होंने किसी एक ऐसी योजना के अंतर्गत जो है विवाह किया है, अंतर्जातीय विवाह, या किसी सैन्य वर्ग से संबंध रखते हैं, तो उनको आयु में 5 वर्ष की छूट है। लेकिन सभी परीक्षाओं के लिए यह एक अंतिम सत्य है कि 45 वर्ष से अधिक आयु का कोई भी व्यक्ति यह आपका एग्जाम नहीं देगा, ठीक है। तो यहाँ पर सभी तरीके के आरक्षणों को तो आपका लाभ नहीं मिलेगा, कोई एक मिलेगा और उसमें जो है आयु वर्ग की छूट से आप 45 तक की एज में क्या है भाई यह कार्य कर सकेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर यह आयु वर्ग भी स्पष्ट है। अब इसके आगे हम लोग जो है बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर हम चर्चा करें तो एलिजिबिलिटी क्लियर है, इसमें कोई बाकी समस्या नहीं है। अगर आपको कोई शारीरिक विकलांगता है, कोई दिव्यांगता से आप ग्रसित हैं, आपको सुनाई कम देता है, आंखों से दिखाई कम दे रहा है, या आप विकलांग हैं हाथ या पैर से, तो उसको तो मैं यहाँ पर एक मामले में कह सकता हूँ, एक बेनिफिट के उससे आप देखिए कि उसका कट ऑफ थोड़ी सा हमारे लिए कम जाता है। निश्चित रूप से वहां पर हम शारीरिक सक्षमताओं की बात ना करके मानसिक सक्षमताओं की बात करेंगे और वहां से आपको कोई भी कमजोर नहीं कर सकता है सिवाय आपके, ठीक है। तो यहां पर यह बात क्लियर है, तो हमें एलिजिबिलिटी क्लियर हो गई है। अब इसके बाद हम जल्दी से बात करते हैं, यह राज्य सेवा जो सिविल सेवा परीक्षा है, इस सिविल सेवा परीक्षा में जो है क्या है भाई, मुख्य रूप से तीन चरण होते हैं। राज्य सेवा के लिए आपका जो है प्रारंभिक परीक्षा, जिसमें कि ओएमआर सीट आधारित वस्तुनिष्ठ आपका प्रश्न आते हैं, जिसमें कि एक क्वेश्चन दिया होगा, चार ऑप्शन दिए होंगे और ओएमआर सीट में आपको क्या है भाई गोले भरने हैं। अब यह है गोले एक ही रंग के पेन से भरने हैं और वो भी काले रंग के उससे, ठीक है। तो यहाँ पर यह ओएमआर सीट किस प्रकार से जो है दिखती है, इसको भी अगर हम जो है क्या है आगे कि आपका जो है स्लाइड्स में देखेंगे, यहाँ पर हम बात करें तो इसके बाद आपका जब यहाँ पर जब परीक्षा दे रहे लगभग साढ़े तीन लाख लोग, कितने साढ़े तीन लाख लोग आपका जो है यह परीक्षा दे रहे हैं और 2021 का जो प्रीलिम्स हुआ उसी का यह आंकड़ा है, लगभग तीन लाख पचपन हजार लोगों ने फॉर्म भरे और उस फॉर्म भरने वालों में से लगभग अभी हम देखें तो आठ से दस हजार लोगों का प्रीलिम्स क्या है क्वालिफाई होगा, ठीक है। तो अब ऐसे में लग रहा है ये तो सर बड़ा कठिन पर एग्जाम है, प्रीलिम्स हम देंगे और वही नहीं होगा तो आगे तक तो सोचे ही नहीं, ठीक है। लेकिन वास्तविकता कुछ और है बच्चों। अगर हम यहाँ पर बात करें तो बहुत एक स्पष्ट है कि भीड़ तंत्र जो है चल रहा है। अब उस भीड़ तंत्र में क्या है कि भाई साढ़े तीन लाख लोगों में से कुछ तो ऐसे हैं कि चाचा, फूफा, मौसा, ताऊ सबने बोला कि भाई वो बड़ी प्रतिष्ठित परीक्षा है, उसकी तैयारी करो। तो दो तीन साल तक तो वह युवा, युवक, युवती जो है क्या है, भटकता रहा, बड़ी अच्छी परीक्षा है, ठीक है। फिर कुछ ऐसे हैं कि नहीं, उधर वो जा रहे थे, हम भी चलते हैं, ठीक है। तो ऐसा करते कराते, घटते घटाते, और कुछ सीरियस नहीं है, कुछ तो इसलिए तैयारी कर रहे हैं नहीं हमें बाहर जाके कुछ आपका रहने का मतलब मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे में लगभग जो है 40 से पचास हजार लोग एकदम सीरियस कैंडिडेट हैं जो एक टफ कंपटीशन हमें क्या है भाई देते हैं, ठीक है। तो ऐसे कैंडिडेट से आपका मुकाबला है। अब पचास हजार लोगों में से दस हजार का अगर क्या है प्रीलिम्स क्वालिफाई हो रहा है तो बहुत अच्छा रेशियो है, आप बहुत अच्छे से प्रीलिम्स क्वालिफाई कर सकते हो, आप अपनी मेहनत डिटर्मिनेशन दिखाओ और बहुत ही अच्छे फ्लाइंग कलर से जो है पास करो, ठीक है। तो प्रीलिम्स क्या है भाई, एक सीढ़ी है, उसके अंतिम मार्क्स यहाँ पर अंतिम सिलेक्शन में कोई भूमिका नहीं निभाते हैं। यहाँ पर प्रीलिम्स की सीढ़ी चढ़ी, मेंस में पहुंचे, मेंस में पूरा लिखना है और लिखने की प्रैक्टिस जिसकी ज़्यादा है, लिखना आपका बेहतर जानते हैं, गति से लिखना जानते हैं, जो याद है उसे लिख सकते हैं, उसके सिलेक्शन की संभावना अधिक होती है। बाकी निर्भर आप एक व्यक्ति, एक स्टूडेंट अलग अलग आपका व्यक्तित्व का हो सकता है, उसके याद करने की क्षमता अलग है, लेखन की क्षमता अलग है, उस पर निर्भर है। लेकिन प्लस पॉइंट क्या है, काम क्या है, लिखना। तो जिसको लिखने की प्रैक्टिस है, लिखना अच्छा लगता है, वह इस परीक्षा की तैयारी के ओर उन्मुख हो। अन्यथा मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग कहेगा कि मैं सिलेक्शन नहीं कराता हूं, मैं प्रीलिम्स के माध्यम से रिजेक्शन करता हूं, जो कचड़ा है उसको किनारे करता हूं, ठीक है। तो इस तरीके से यह आपका जो है क्या है, किनारे हो गया। अब इसके बाद बात करें तो मुख्य सेवा परीक्षा जो लगभग चौदह सौ अंकों की होती है, उसके बाद आपका एक सौ पचहत्तर अंकों का जो है क्या है इंटरव्यू होगा, ठीक है। अब इन दोनों आपका जो है क्या है इसके मार्क्स जुड़ेंगे और उसके बाद आप बनेंगे क्या, अधिकारी, ठीक है। तो यह अधिकारी भाई सबसे एक और प्रश्न है, सर हम तो डीएसपी एसडीएम जानते हैं, यही दो पद हैं और इसके सुनते हैं किसी के 20 आते हैं, किसी के 40 आते हैं, और गिनती कितनी थी, साढ़े तीन लाख, ठीक है। और उसमें भी पचास हजार में से दस हजार में से भी आपका चालीस पचास सौ पोस्ट हो गए, डेढ़ सौ हो गई। तो बाकी सर किस पोस्ट में सेलेक्ट होते हैं, लगभग साढ़े चार सौ पाँच सौ के आसपास वैकेंसी आती है। तो बाकी पोस्ट क्या है, तो इन पे भी हम जल्दी से चर्चा करते हैं। बस एक आपका आउटव्यू कि MPPSC की तैयारी करना है तो हम ये ध्यान में रखें कि हमें ये पोस्ट भी मिल सकती है। हम हो सकता हो अंतिम लक्ष्य या बहुत आपका मेहनत से तैयारी करेंगे तो भाई एसडीएम और डीएसपी बनेंगे, लेकिन हो सकता है दूसरी कुछ पोस्ट भी मिले। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम यहाँ पर देखें तो भाई डिप्टी कलेक्टर तो है ही है, ठीक है, जो एसडीएम बाद में आपका जो है एज एसडीएम पोस्टेड होता है आपका। इसके बाद क्या है भाई डीएसपी है। इसके अलावा देखें हम तो वाणिज्य कर अधिकारी है, कॉमर्शियल टैक्स ऑफिसर, ठीक है, ये एक अच्छी पोस्ट मानी जाती है। ऐसे ही जिला रजिस्ट्रार, ठीक है, अब उप रजिस्ट्रार भी उसी के अंतर्गत आएगा, साथ ही साथ जो है क्या है भाई सहायक निदेशक, यह आपका जो है क्या है भाई ए ग्रेड आपका जो है क्या है पोस्ट है। यहाँ पर हाईएस्ट आपका ग्रेड वालों में ये सारे आपका जो है क्या है पद आते हैं, ठीक है। फिर इसमें आपका जो है क्या है सहायक आयुक्त हो गया या विस्तार अधिकारी हो गए। इसके साथ ही साथ जो है क्या है यहाँ पर श्रम अधिकारी, मुख्य नगर पालिका अधिकारी, सीओ नगर निगम नगर पालिका के कई बार इससे चुने जाएंगे। फिर आपका बीडीओ नाम बहुत सुना होगा, ठीक है। ऐसे ही आपका नायब तहसीलदार हो गया, ऐसे कई आपका जो है क्या है भाई पोस्ट इसमें क्या है रहेंगे। तो जब भी आप MPPSC की जब तैयारी कर रहे हैं उसके बारे में आपका जो है बेस आपको क्लियर होना चाहिए कि हमें उसमें से किस परीक्षा की तैयारी करनी है, क्या-क्या चीज़ें रहेंगी। और यह लेक्चर सीरीज आपका आगे कंटिन्यू रहेगी। आगे हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की इस सिविल सेवा परीक्षा का प्रारंभिक आपका जो एग्जाम होता है जिसमें साढ़े तीन लाख लोग बैठते हैं, उसे कैसे क्रैक करें, क्या सिलेबस है, क्या-क्या चीजें उसमें आती हैं, कितने पेपर होते हैं, इसका डिटेल हम आगे आपका जो है क्या है भाई अगले लेक्चर उसमें क्या है भाई देखेंगे, ठीक है। तो आज का लेक्चर हम लोग यहीं पर जो है क्या है विराम देते हैं और निश्चित रूप से आपका लाइक और सब्सक्राइब करें, यूट्यूब चैनल को अवश्य से जो है क्या है इधर उधर सभी जगह शेयर करें और ऐसे ही मोटिवेशनल वीडियो के लिए आगे जो है देखते रहें। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।